आप सभी बच्चों का स्वागत है बीएससी जूलॉजी बैच के 2023 से 27 सत्र में सेमेस्टर वन के hindi माध्यम बैच में। जैसा कि आपको मैंने पिछले दो वीडियो में पढ़ाया है, दो वीडियो आपका लेक्चर का था, बेसिक वीडियो था, और एक वीडियो हमने आपको पढ़ाया था प्रथम यूनिट जंतु लाइक प्रोटिस्ट के प्रोटोजोआ भाग एक को। तो जो भी बच्चे आज भाग दो देख रहे होंगे, कृपया करके वो पहले जाकर भाग वन को देख ले, तो आपको अच्छे तरीके से समझ में आएंगे। तो चलिए, मैं अमोल कुमार आप सभी बच्चों का स्वागत करता हूं बीएससी जूलॉजी के hindi माध्यम बैच में। और आपका इसका hindi माध्यम का pdf चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम से जुड़कर इसको download कर लेंगे। इसके pdf को भी आपको हम दिखला रहे हैं, नोट किया हुआ है। जैसे पाँच नंबर हमारा यूनिट जो है यहाँ पे प्रोटोजोआ से स्टार्ट है। प्रोटोजोआ को प्रिमिटिव प्रारंभिक या प्रथम जून मतलब एनिमल्स यानी जंतु कहते हैं, तो प्रोटोजोआ को प्राथमिक जंतु कहते हैं। और इनके सभी परिभाषाओं को, सभी इमेजिन को देख सकते हैं, हमने pdf में बड़े अच्छे तरीके से सजा सजा के डाला है। ये प्रोटोजोआन्स के लक्षण है। और आज आपको जो हम पढ़ाएंगे वो पीपीटी के माध्यम से, वो आप इसमें भी देख सकते हैं। क्लासिफिकेशन मुख्य रूप से प्रोटोजोआन्स के हमने जो है बेसिक कैरेक्टर्स को पढ़ा चुका है पिछले वीडियो में। आज प्रोटोजोआ के वर्गीकरण को पढ़ेंगे। तो प्रचलन अंग यानी चलने फिरने के अंग, लोकोमोशन के आधार पर प्रोटोजोआ के पांच वर्ग है। प्रोटोजोआ को पांच वर्गों में बांटेंगे, किसके आधार पे? तो चलने फिरने वाले अंगों के आधार पे। तो जो भी आपका यहाँ पे pdf दिखाई दे रहा है, सेम इसका हमने पीपीटी बनाया है, जिसमें मैं पढ़ाऊंगा अभी आप लोगों को। तो आप देख सकते हैं उस pdf को नोट करने के लिए, hindi मीडियम में pdf को लोड करने के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल पे जाएं और वहां से download कर लें। आज हम प्रोटोजोआ के वर्गीकरण को मुख्य रूप से पढ़ेंगे। तो देखेंगे हम लोग कि प्रोटोजोआ का वर्गीकरण कैसे कर रहे हैं। सबसे पहले प्रोटोजोआन्स को चार वर्गों में विभाजित कर रहे हैं। एक नंबर वर्ग को आप देख रहे हैं, पहला वर्ग जो है इसका नाम हम देंगे सार्कोडीना। याद रखिएगा सार्कोडीना, दो तीन बार आप मेरे साथ बोलिए सार्कोडीना, या इसी को हम राइजोपो, राइजोपोडा भी कहते हैं। अब देखिए राइजोड्स का मतलब होता है रूट्स और पोडस का मतलब होता है पैर, यानी जिनके पैर जो है रूट्स यानी फॉल्स है, उसी को हम राइजोपोडा ग्रुप में डालते हैं। अब देखिए इसमें जो भी अमीबा लाइक प्रोटिस्ट है, जो भी अमीबा है, सब आ जाएंगे सार्कोडीना में या राइजोपोडा में। तो एक वर्ग को हम देखें, दूसरे वर्ग को देखेंगे। दूसरा वर्ग हमारा है मैस्टिगोफोरा।
मैस्टिगोफोरा। मैस्टिगोफोरा, मैस्टिक्स का मतलब होता है वीप, वीप का मतलब होता है चाबुक या कोरा, और पोरस का मतलब होता है बियरिंग, यानी चाबुक जैसा पार्ट्स इसके पास में है, इसी को हम बोलते हैं। दो वर्ग के बाद तीसरे वर्ग को देखिएगा स्पोरोजोआ। स्पोरा का मतलब होता है सीड्स, जोआ का मतलब होता है एनिमल, यानी वे प्रोटिस्टा जो स्पोर का निर्माण करते हैं उसे हम स्पोरोजोआ वर्ग में रखेंगे, जैसे आप देख रहे हैं यहाँ पे प्लाज्मोडियम को। अब नेक्स्ट वर्ग और लास्ट वर्ग हम लोग देखेंगे सीलिएटा। नाम से स्पष्ट है जिसके पास में सीलिया होगा, आप यहाँ पे देख रहे हैं सीलिया। तो इस प्रकार से एक बार फिर से देखें, प्रोटोजोआन्स को हम पांच वर्गों में बांटे हैं। पहला वर्ग सार्कोडीना है या राइजोपोडा है, जिसके अंतर्गत अमीबा के सारे वर्ग आ-, सारे अमीबा की प्रजाति आ जाएंगे। दूसरा वर्ग मैस्टिगोफोरा है, मैस्टिक्स का मतलब होता है वीप यानी चाबुक या कोरा जैसा, और बियरिंग फोरस का मतलब होता है बियरिंग यानी चाबुक जैसा अंग होना, तो यह युगलिना को आप देख रहे हैं। तीसरा स्पोरोजोआ यानी ऐसे प्रोटोजोआन जो स्पोर उत्पन्न करते हैं, स्पोरा जिसको सीड्स बोलते हैं, यानी बीजाणु या बीज उत्पन्न करते हैं। जोआन्स मतलब एनिमल है जो सीड्स के जैसे अपने आप को जनन करते हैं, इसी को हम स्पोरोजोआन्स कह दिए। तो आप देख सकते हैं प्लाज्मोडियम उदाहरण में। और सबसे अंतिम में सिलिएटा वर्ग है जिसके अंतर्गत सिलिया पाया जाता है, Paramecium को देख रहे हैं। इस प्रकार हम प्रोटोजोआ को चार वर्गों में बांटे हैं। अब ये चार वर्ग आपको याद होना चाहिए, मेरे साथ दो तीन बार दोहराइए। Sarcodina, Mastigophora, Sporozoa, Ciliata. Sarcodina, Mastigophora, Sporozoa, Ciliata. अब इसको हम एक ट्रिक भी बना सकते हैं, एस एम एस। देखिएगा एस एम एस कर दीजिए आप, एस इस ट्रिक को देखिएगा, हमको एस एम एस करना है, किसके पास, तो सीली के पास। S M S, S M S कर दिए सीली के पास में। तो सीली नाम की कोई लड़की समझ लो या लड़का समझ लो, उसके पास हम एस एम एस कर दिए। तो एस से सार्कोडीना, एम से मैस्टिगोफोरा और एस से स्पोरोजोआ, सीली से सीलिएटा। तो बहुत अच्छा ट्रिक है, एस एम एस सीली को कर दो। एस से सार्कोडीना, एम से मैस्टिगोफोरा, एस से स्पोरोजोआ और सीली से सीलिएटा। या चार गो वर्ग प्रोटोजोआन्स का हमें याद हो जाएंगे।
तो चार वर्ग प्रोटोजोआन्स को याद करने के लिए ट्रिक याद रखेंगे, एस एम एस सीली। फिर से देखिए ट्रिक याद करेंगे, एस एम एस सीली। यह चार गो वर्ग है प्रोटोजोआन्स को याद करने के लिए, S four Sarcodina, M four Mastigophora, S four sporozoans और सीली मतलब सीलिएटा। यह चार है एस एम एस सीली, याद रखेंगे। हमारा प्रोटोजोआन्स के चार गो वर्ग में बांटे हैं प्रचलन के आधार पे, वह कंप्लीट हो जाएगा। अब देखेंगे हम सार्कोडीना, पहला जो ग्रुप है उसके लक्षणों को पढ़ेंगे। तो इनका आकार हमेशा नियमित अनियमित होता है। देखेंगे सार्कोडीना का आकार हमेशा अनियमित होता है क्योंकि इनके शरीर से उंगली जैसे प्रवर्ध, अब प्रवर्ध का मतलब समझिएगा उभार, उंगली जैसे उभार हमेशा निकलते रहते हैं और लुप्त होते रहते हैं। देखिए हमारा मुट्ठी है, निकला बंद हुआ, निकला बंद हुआ, निकला बंद हुआ, निकला बंद हुआ। तो इस प्रकार इस मुट्ठी को जो बांधे इसका आकार कभी नियमित नहीं रहेगा क्योंकि निकलता रहेगा और बंद रहेगा। तो जिन्हें तो यह निकलने और बंद होने वाले को कहते हैं कूटपाद यानी सूडोपोडिया। देखेंगे इसके उदाहरण को, इसमें हम देखेंगे इसे अमीबा के इसके अंतर्गत अमीबा आ जाएंगे। फोटो को देखिएगा तो इसका आकार कभी नियमित नहीं होता है क्योंकि देखिए इसका आकार कभी निकला फिर लपेट लेगा, फिर निकला लपेट लेगा, फिर निकला फिर लपेट लेगा, यानी यह नियमित नहीं है, किधर किधर बढ़ा किधर फिर धंस गया। इसलिए जितने भी सार्कोडीना है इसका आकार नियमित नहीं होते हैं। पहली गुण को समझ गए हैं। दूसरी गुण में हम चलेंगे, कूटपाद इन जंतुओं के प्रचलन तथा भोजन ग्रहण का अंग है। ये जो बाहर निकला हुआ भाग है यही कहलाता है कूटपाद, यही कूटपाद कहलाएगा। तो कूटपाद जो है प्रचलन यानी एक जगह से दूसरे जगह जाने के लिए और भोजन करने वाला मुख्य अंग है। ये साधारणतः स्वतंत्र जीवी होते हैं। स्वतंत्र जीवी का मतलब यह अकेले कहीं भी आ सकते हैं, जा सकते हैं, अपना जीवन अकेले जी सकते हैं। परंतु कुछ परजीवी भी होते हैं। अब प्रजनन प्रायः अलैंगिक होती है एवं द्विविखंडन द्वारा होता है। उदाहरण अमीबा, एंटअमीबा। किसमें? तो सार्कोडीना में। अब चलेंगे सार्कोडीना के लक्षण को आप समझ गए होंगे। यहाँ पे देख रहे हैं हम लोग फोटो को, तो अमीबा का फोटो देख रहे हैं। अमीबा का जो निकला हुआ भाग है वही कहलाता है सूडोपोडिया। देखिए यह कहलाएगा सूडोपोडिया, और सूडोपोडिया के माध्यम से ही यह दो काम करेगा, एक प्रचलन का काम करेगा और दूसरा भोजन ग्रहण करने का काम करेगा।
और इसमें से कुछ जो है स्वतंत्र जीवी होंगे इसके कुछ, और कुछ जो है परजीवी होंगे, और प्रायः लैंगिक जनन की, अलैंगिक जनन की क्रिया करते हैं। लेकिन अलैंगिक जनन कैसे करते हैं? तो द्वि विखंडन के द्वारा। द्वि विखंडन को क्या देखेंगे, अमीबा है, इसका मुख्य केंद्रक है। यह केंद्रक बीच से दो भागों में घंटी के आकार के जैसा बढ़ते चला जाएगा और बीच से ये धंसते हुए चला जाएगा। धंसते धंसते एक समय ऐसा आएगा कि बीच से ही बट जाएगा, आधा साइटोप्लाज्म इधर, आधा साइटोप्लाज्म इधर, एक केंद्रक इसमें, एक केंद्रक इसमें, इस प्रकार दो भाग में बट गया। तो चूंकि दो भाग में बंटा इसलिए इसको हम बोलेंगे द्वि विखंडन। तो आपको एक का गुण पढ़ लिए होइएगा सार्कोडीना का, बस इतना ही लक्षण लिखते हुए चलिएगा, कोई ज़्यादा हमको परीक्षा में लिखने की आवश्यकता नहीं है। जब पूछेगा कि प्रोटोजोआन्स क्या है, इसका संक्षिप्त विवरण दे, तो हम जब उठाएंगे तो प्रोटोजोआन्स के बारे में परिचय करेंगे, फिर उसका वर्गीकरण में चलेंगे। तो वर्गीकरण में चार वर्ग आपको याद हो गया होगा, एस एम एस सिली ट्रिक से, और सार्कोडीना का जो दो तीन गुण है याद रखिए, और सबके गुण को लिखते फोटो बनाते हम आगे बढ़ते चल जाएंगे, अच्छा नंबर हमारा आ जाएगा। दूसरा हमारा है मैस्टी, मैस्टिगोफोरा, दूसरा वर्ग मैस्टिगोफोरा। जैसा कि नाम से स्पष्ट है, मैस्टिक्स का मतलब होता है वीफ, वीफ का मतलब होता है चाबुक या कोड़ा हंटर। पोरस का मतलब होता है बियरिंग, यानी जिसके पास चाबुक या कोड़ा या हंटर जैसा आकृति है उसी को हम डाल दिए थे मैस्टिगोफोरा के अंतर्गत। तो इसके हम गुणों को देखेंगे, आप देखेंगे यहाँ पे कि इसके शरीर पर एक दृढ़ पेलिकिल या क्यूटिकल का आवरण होता है, इसलिए इसका आकार निश्चित होता है। इससे पहले पढ़े थे मैं सार्कोडीना, जिसका आकार निश्चित नहीं होता है, लेकिन मैस्टिगोफोरा का आकार निश्चित होता है। क्यों होता है कि इसके बाहरी परत पर देखिए, बाहरी परत पर जो लेयर है यही होता है पेलिकिल, या यह क्यूटिकल होंगे। तो पेलिकिल या क्यूटिकल है। समझे मैस्टिगोफोरा है क्या? तो मैस्टिगोफोरा वैसे प्रोटिस्ट, वैसे प्रोटोजोआन है जिसके पास मैस्टिक्स यानी वीप, चाबुक या कोरा जैसा अंग पाए जाते हैं, उन सभी को हम मैस्टिगोफोरा वर्ग में डालते हैं। और इनके मुख्य गुण क्या है? तो सबसे पहला है कि इनका आकार निश्चित होता है। इससे पहले पढ़े थे कि उनका आकार निश्चित नहीं होता है। क्यों निश्चित होता है? कि इनके शरीर के बाहर जो है एक दृढ़ यानी कठोर आवरण पाई जाती है, जिस आवरण को पेलिकिल कहते हैं या क्यूटिकल कहते हैं। इसके अगले सिरे से, अगले सिरे से चाबुक के जैसे एक रचना निकलती है जिसे फ्लैजिला या कसाब कहते हैं। यह गमन की क्रिया करती है। देखिए यह जो है चाबुक के जैसा रचना है, जिसी के माध्यम से यह एक जगह से दूसरे जगह जाने का कार्य करता है। तो हमारा मैस्टिगोफोरा का दो गुण आप लोग देखें, उदाहरण इसका हो जाएगा युगलिना। जब भी हम चर्चा करें तो उदाहरण के साथ चर्चा करते रहे, बिना उदाहरण का कुछ नहीं है। और इसके कुछ जीव जो है, इसके कुछ जीव स्वतंत्र जीवी होते हैं जिनमें वर्णक पिगमेंट पाए जाते हैं। कुछ पराश्रयी होंगे यानी दूसरे पर आश्रित रहेंगे और कुछ परजीवी के रूप में होंगे। और अलैंगिक जनन, अलैंगिक जनन इसमें अनुदैर्ध्य विखंडन यानी लॉन्गिट्यूडनल बाइनरी फ्यूजन द्वारा होता है। अब लॉन्गिट्यूडनल बाइनरी फ्यूजन का मतलब समझिए, देखिए युगलिना का, इसके लंबवत रूप से इसका शरीर का विभाजन होगा। हमने अमीबा को देखा था तो बीच से बंट गया था, लेकिन यह क्या है, केंद्रक जो है दो भाग में बटा और बीचों बीच फैल रहा है। देखिए बीचों बीच ऊपर से फैल कर नीचे की ओर फट गया, दो भाग में बट गया। इसी को बोलते हैं लॉन्गिट्यूडनल फर्रो यानी अनुदैर्ध्य विखंडन। इसके उदाहरण हो जाएंगे युगलिना, ट्रिपैनोसोमा। आगे हमको पढ़ना पड़ेगा। ये देखिए फोटो, फोटो जो है युगलिना का है और यह फोटो ट्रिपैनोसोमा का है, जिसके बारे में हम आगे जब प्रश्न पूछेगा किसी एक के बारे में तो इसके बारे में विस्तृत जानकारी से हमको वहाँ पे लिखना पड़ेगा। तो अभी हम वर्गीकरण कर रहे हैं तो सबके बारे में थोड़ी थोड़ी जानकारी लेकर चलेंगे। अब आगे हमारा है तीसरा जो वर्ग है वह स्पोरोजोआ। स्पोरा का मतलब होता है सीड, जोआन्स का मतलब होता है एनिमल, यानी ऐसे एनिमल जो स्पोर बनाते हैं उन सभी को स्पोरोजोआ वर्ग में रखा जाता है। यह सबका सब परजीवी होंगे। पहला गुण देखिए, सबके सब परजीवी होंगे और इनके शरीर पर क्यूटिकल पाए जाएंगे। क्योंकि क्यूटिकल पाए जाएंगे तो पता है कि इनका शरीर का आकार नियमित होगा। क्लियर। और इनमें संकुचनशील रसधानी कॉन्ट्रैक्टिल वैक्यूल्स उपस्थित होते हैं। अब देखिए इसके अंदर कॉन्ट्रैक्टिल वैक्यूल्स पाए जाएंगे, जिसका स्पेशल काम हो जाएगा शरीर के अंदर जल के प्रसरण को नियंत्रित करना। आगे इसके गुण को हम देखेंगे। इसका उदाहरण हो जाएगा प्लाज्मोडियम। इनके कुछ गुण को और हम आगे देखते हैं। अलैंगिक प्रजनन बहुविखंडन द्वारा तथा लैंगिक जनन संयुग्मन द्वारा होता है। अब देखिए इसमें जनन की दोनों क्रियाएं हो जाएंगे। जब अलैंगिक जनन होंगे तो बहुविखंडन, यानी इस यह एक प्लाज्मोडियम है, इसके अंदर केंद्रक बार बार विभाजित होता रहेगा। समझेंगे, इसके अंदर जो केंद्रक है यह केंद्रक बार बार विभाजित होकर पूरे शरीर में स्पोर बनाएगा। अब समझिए, स्पोर बनाया और स्पोर बनाकर एक बार इसको तोड़ देगा, अब बाहर जितना स्पोर निकला वह फिर से एक नए प्लाज्मोडियम का रूप ले लेंगे। इसलिए इसको स्पोरोजोआन्स में कहा जाता है। और अलैंगिक प्रजनन स्पोर के द्वारा होगा, बहुविखंडन की क्रिया के द्वारा होगा। और लैंगिक प्रजनन जो भी होंगे वह संयुग्मन यानी कंजुगेशन के द्वारा होंगे, यानी दो कोशिकाएं आपस में जुड़ेंगे, दो कोशिकाएं आपस में जुड़कर संयुग्मन बनाते हैं। समझेंगे अभी हम लोग। जैसे ये देखिए, कोई दो कोशिकाएं हैं, एक कोशिकाएं आपस में मिलकर एक युग्म बना लिए और यहाँ से एक नए जीवों का निर्माण कर लेंगे। तो याद रखेंगे लैंगिक जनन की क्रिया किसके द्वारा होंगे? संयुग्मन के द्वारा होंगे। और इसके पश्चात बीजाणु का निर्माण होता है। जैसे संयुग्मन बना, एक कोशिका के अंदर देखिए इस संयुग्मन बना तो इसके अंदर एक केंद्रक बना, यह विभाजित होकर यह बीजाणु बनाया, स्पोर बनाया, और यह स्पोर टूटेगा, नए जीवों का निर्माण करेगा। इसके उदाहरण देखिएगा, प्लाज्मोडियम और मोनोसिस्टिस। यह फोटो प्लाज्मोडियम का है, यह फोटो मोनोसिस्टिस का है। तो आप याद रखेंगे हमारा तीन वर्ग कंप्लीट हो गया स्पोरोजोआन्स। अब लास्ट वर्ग और अंतिम वर्ग हम लोग पढ़ेंगे वह है सिलिएटा। इसके लक्षण निम्नलिखित है, लक्षण और फोटो को भी देखिए। तो इनके शरीर पर दृढ़ तंतुक का आवरण होता है, को पेलिकल बोलेंगे, का आवरण होता है, इसलिए आकार निश्चित होता है। और शरीर पक्ष में यानी सिलिया से ढका रहता है, जो प्रचलन तथा भोजन पकड़ने में सहायता देता है। अब समझ सिलिएटा नाम क्यों पड़ा? तो सिली यानी सिलिया से, सीलिया से सिलिएटा। तो जिसके पास में सिलिया पाए जाएंगे उन्हीं को सिलिएटा ग्रुप में डाला जाता है। अब इसके अन्य लक्षण को और देखिए, हम जब वर्गीकरण चलेंगे पांचों के बारे में पढ़ेंगे तो दो से तीन पॉइंट के साथ हम डिस्कशन करते हुए चले जाएंगे। उसके बाद हमको जब स्पेशल पढ़ना होगा तब हम इसके बारे में फिर पूरी बृहद तरीके से पढ़ेंगे। अगला लक्षण है, इसमें देखेंगे कि इसमें लघु तथा गुरु केंद्रक, लघु मतलब छोटा, गुरु मतलब बड़ा, अंग्रेजी में देखेंगे माइक्रो एंड माइक्रो न्यूक्लियस दो प्रकार के पाए जाते हैं। अब समझिएगा इसमें दो प्रकार के केंद्रक होगा। आप Paramecium का फोटो देख रहे हैं, ये वाला भाग जो है यह बड़ा केंद्रक है, इसको बोल दिए माइक्रोन्यूक्लियस, और ये वाला भाग छोटा केंद्रक है, इसको बोल दिए माइक्रोन्यूक्लियस। इसमें एक या कई, अगला पॉइंट, संकुचनशील रसधानियां कॉन्ट्रैक्टिल वोक्यूल्स पाए जाते हैं। इसमें देखिए यह जो है सो कॉन्ट्रैक्टिल वोक्यूल्स है, ऊपर एक और नीचे एक Paramecium में, तो इसमें एक भी हो सकते हैं, एक से अधिक भी हो सकते हैं कॉन्ट्रैक्टिल वोक्यूल्स। और अलैंगिक जनन द्विविखंडन द्वारा तथा मुकुलन द्वारा होता है। तो एग्जाम्पल इसका हो जाएगा Paramecium वर्टिसीला। देखिए ये है, ये फोटो आपका Paramecium का है और ये फोटो वर्टिसीला का है। तो इसके दो उदाहरण Paramecium एंड वर्टिसीला। अब इसी के साथ हमारा चारों वर्ग को हम लोग क्लियर कर लिए हैं।
अब हमारा जब भी पूछेगा परीक्षा में कि Paramecium का वर्गीकरण करें तो आप चारों वर्ग के बारी-बारी से फोटो बना बना कर लिख दीजिएंगे। अगर पूछेगा किसी एक उसमें से किसी एक जीवों के बारे में जैसी पूछे, जैसे यहाँ क्वेश्चन पूछेगा आपका Paramecium का वर्गीकरण, रचना, प्रचलन एवं पोषण का संक्षिप्त विवरण दे और 600 से 800 शब्दों में पूछेगा तो उसकी भी व्याख्या हम अच्छे तरीके से करेंगे। तो सबसे पहले स्टेप बाय स्टेप हम उसको जाने। जब किसी जीवों को बारे में पूछे, प्रश्न पूछे, तो एक बार आंख बंद करके हम याद करें कि यह जीव हमारा किससे निकला है। पहले उसके हम वर्गीकरण को ऊपर से याद करें कि किस किंगडम में है, किस फाइलम में है, किस क्लास में है, किस ऑर्डर में है, किस फैमिली में है, किस जीनस में है और किस स्पीसीज में है। तो जैसे ही Paramecium आ जा रहा है, हमारे दिमाग में यह बात अटैक हो जा रहा है कि यह Paramecium को हम लोगों ने किंगडम एनिमेलिया और फाइलम प्रोटोजोआ में पढ़ा है। फाइलम प्रोटोजोआ का एक वर्ग है जिसका शरीर के बाहर चारों तरफ सीलिया होते हैं, जिसको हम सिलिएटा वर्ग कहते हैं। तो सिलिएटा वर्ग में पाया जाता है एक प्रजाति है जिसको बोलते हैं Paramecium. अब उसका हम वहां से वर्गीकरण एक एक लाइन करके संक्षिप्त इंट्रोडक्शन दे देंगे। फिर उसके बाद जैसा प्रश्न कह रहा है वैसा उत्तर देंगे। देखिएगा यही Paramecium का फोटो है और इस फोटो को एक बार, दो बार, आप तीन बार, चार बार जैसा जैसा ड्रॉ दिया हुआ है, पेंसिल ड्रॉ है, वो आपको हूबहू ड्रॉ कर लीजिएगा और इसके नामकरण को भी याद रखिएगा। क्योंकि ऑनर्स में हम पढ़ रहे हैं तो हमारा तस्वीर और तस्वीर के अंदर के कुछ मुख्य भागों को नाम याद रहना चाहिए, उनके काम को भी याद रहना चाहिए। तब हम 600 से 800 शब्दों में बेहतर तरीके से डिस्कशन कर पाएंगे, नहीं तो नहीं हो पाएगा। अब देखिए, सबसे पहले पूछा क्लासिफिकेशन, तो हम क्लासिफिकेशन दे दिए कि यह फाइलम प्रोटोजोआ के अंतर्गत आ जाएगा, उपसंघ इसका सिलियोफोरा आ जाएगा और वर्ग इसका क्लास सिलिएटा आ जाएगा, उपवर्ग इसका होलोट्राइका आ जाएंगे और गण ऑर्डर इसका हाइमेनोस्टोमेटिडा आ जाएगा, हाइमेनोस्टोमेटिडा। देखिए अंग्रेजी के बड़ा वर्ड है, तीन भाग में तोड़िए, हाइमेनो एस्टोम एस्टोमेटिडा टूट गया, आराम से पढ़ भी लेंगे, और वंश जीनस आ जाएगा Paramecium. तो इस प्रकार से हम एक एक करके वर्गीकरण को डैश देकर इसके संघ, उपसंघ, वर्ग, उपवर्ग, गण, वंश, अंग्रेजी में phylum, sub phylum, class, sub class, order, genus, यहाँ तक हम डिस्कशन कर लिए तो वर्गीकरण का काम हमारा खत्म है। दूसरा पूछता है इसका स्ट्रक्चर, संरचना, तो इसके एक एक पार्ट्सों का हम संरचना करेंगे, चर्चा करेंगे। सबसे पहले हम चर्चा कर रहे हैं कि देखिए इसके लक्षणों को हम लिखें कि यह Paramecium होता क्या है, तो यह स्वच्छ जलीय जंतु है जो तालाबों, गड्ढों, पोखरों में पाया जाता है। इसकी आकृति स्लीपर जैसी होती है, चप्पल देखे है ना, उसी स्लीपर के जैसी इसकी आकृति है, देख सकते हैं। और आकार लगभग थ्री एम एम लंबा होता है। शरीर का अगला भाग गोल तथा पिछला भाग नुकीला होता है। देखिए शरीर का अगला भाग गोल गोल है और पिछला भाग नुकीला है। इनके पूरे शरीर पर अनगिनत पक्षमाभी सिलिया होते हैं जो गमन में मदद करते हैं और पूरा शरीर तंतुत्वक पेलिकिल नामक जिलेटिन के आवरण से ढका रहता है। अब यहाँ देखेंगे इसमें इसके पूरे शरीर पर छोटे छोटे बाल जैसे जो रचना है इसी को हम सीलिया बोलते हैं। और इस सिलिया के पीछे देखेंगे एक परत है पूरे शरीर पे, इस परत को हम पेलिकिल बोलते हैं। इस परत को हम पेलिकिल बोलेंगे। और यह परत बना होता है जिलेटिन का बना होता है। तो यह किसका बना होता है? जिलेटिन का बना होता है, जिसको पेलिकिल बोलते हैं, जो इसके आकार को निश्चित करती है। याद रखेंगे यह आकार को निश्चित कौन करता है? तो इसका बाहरी परत पेलिकिल। बाहरी परत के ऊपर होते हैं बाल जैसी रचना, जिसको बोलेंगे सिलिया। अगला गुण हम इसमें देखेंगे, शरीर के पार्श्व भाग लेटरल साइड में एक गड्ढे नुमा मुख होता है। अब समझिए पार्श्व ये ग्रीक वर्ड है, जैसे हम बोलते हैं शरीर के आगे, शरीर के पीछे और शरीर के साइड में, बगल में। तो अगला भाग को हम बोलेंगे अग्रभाग, अपने भाषा में बोलते हैं। वहां पे बोलेंगे हम, इसको बोलेंगे अंग्रेजी में देखिए वेंट्रल, पीछे वाला को बोलेंगे डोर्सल और बगल वाला को बोलेंगे लेटरल। अग्रभाग वेंट्रल का मतलब अगल अग्रभाग, डोर्सल का मतलब पश्च भाग और साइड का मतलब हो जाएगा, बगल वाला का मतलब हो जाएगा लेटरल यानी पार्श्व भाग। तो इसके पार्श्व भाग देखेंगे बगल में, इसके पार्श्व भाग यानी बगल में, इसी के बारे में चर्चा कर रही है। तो इसके पार्श्व भाग में एक गड्ढा नुमा मुख होता है। देखिए इसके पार्श्व भाग में एक गड्ढा, इसमें गड्ढा है, गड्ढा जैसा आकृति दिखाई दे रहा है। तो यही गड्ढा नुमा इसका मुख होता है जो पीछे की ओर मुख ग्रसन साइटोफेरिंग्स में खुलते हैं। अब देखिएगा यह गड्ढा जो है यह पीछे की ओर बढ़कर देखिए इसके बगल साइड से निकला एक गड्ढा जैसी रचना है, ठीक। यह गड्ढा पीछे की ओर एक, एक अंग है जो साइटोफेरिंग्स है। ये देखिए इस साइटोफेरिंग्स, इस वाला भाग को बोलेंगे हम साइटोफेरिंग्स। देखिए यहाँ से यहाँ जो निकला है, ध्यान से देखिए, इस भाग को बोलेंगे साइटोफेरिंग्स। तो जो आगे गड्ढा है वह साइटोफेरिंग्स में जाकर खुलता है।
क्लियर? कोशिका द्रव अंतःद्रव यानी इंडोप्लाज्म तथा बाह्य द्रव एक्टोप्लाज्म में विभेदित होता है। यानी इसके कोशिका द्रव दो भाग में विभेदित होते हैं, इंडोप्लाज्म और एक्सोप्लाज्म। देखेंगे तस्वीर में इंडोप्लाज्म कहाँ है और एक्सोप्लाज्म कहाँ है। जैसा आप देख रहे हो, ये बड़ी, बड़ी गौर से देखेंगे, इसमें सबसे बाहर में इसका सीलिया है, उसके बाद पेलिकिल है। देखिए सबसे बाहर में सीलिया है, सीलिया का बाद पेलिकिल है, और पेलिकिल के अंदर देखिएगा ये कांटा जैसी आकृति है जिसको ट्राइकोसिस्ट बोलते हैं। अब ट्राइकोसिस्ट भी एक वाल का काम कर रहा है। देखिए ट्राइकोसिस्ट भी एक वाल का काम कर रहा है, और साइटोप्लाज्म दो जगह बटे होंगे, एक ट्राइकोसिस्ट के बाहर और एक ट्राइकोसिस्ट के अंदर। जो ट्राइकोसिस्ट के बाहर साइटोप्लाज्म है इसको बोलेंगे एक्टोप्लाज्म, और जो ट्राइकोसिस्ट के अंदर है उसको बोलेंगे इंडोप्लाज्म। समझ गए होंगे एक्सोप्लाज्म इंडोप्लाज्म क्या है। इस फोटो को आप फिर से देखेंगे, जैसे हम लेते हैं एक सिलिया की बाह्य तस्वीर को ले लिए, यह पेलिकिल हो जाएगा, समझेंगे यह पेलिकिल हो जाएंगे। इसके ऊपर छोटे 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 बाल जैसे रचना है जिसको हम बोलेंगे सीलिया। ध्यान दीजिएगा, इसको हम बोलेंगे सीलिया। और इसके भीतर एक पेलिकिल है, देखेंगे इसके भीतर जो है, सॉरी पेलिकिल नहीं, इसके भीतर ट्राइकोसिस्ट है, एक कांटे जैसी रचना है जो ट्राइकोसिस्ट का निर्माण कर रहा है। ये देखिए हरा वाला परत जो है इसके भीतर ये ट्राइकोसिस्ट है, इसको हम बोलेंगे ट्राइकोसिस्ट। देखिए ये, ये आप ड्रॉ कर लीजिएगा जहां पे एक्टोप्लाज्म और इंडोप्लाज्म की चर्चा आ रही है। अब कोशिका द्रव को ही दो भागों में बांट दिया, एक यह कोशिका द्रव हो गया और एक इसमें कोशिका द्रव आ गया, दो भाग में बट गया। तो ट्राइकोसिस्ट के बाहर और पेलिकिल के बीच में जो कोशिका द्रव है इसको बोलेंगे एक्सोसाइटोप्लाज्म, और ट्राइकोसिस्ट के भीतर जो है इसको बोलेंगे इंडो साइटोप्लाज्म। तो आप कोशिका द्रव को दो भागों में बटा हुआ देख लिए होंगे, समझ भी गए होंगे। अब चलिए हम चलते हैं फिर से अगला, अगला गुण के बारे में।
तो इंडोप्लाज्म और एक्टोप्लाज्म, या इसी को हम बोल सकते हैं इंडोसाइटोप्लाज्म या एक्सोसाइटोप्लाज्म, बीच से हटा दिए है, कॉन्सेप्ट समझ गए होंगे आप लोग। अब हम देखेंगे कि एंडोप्लाज्म में भोजन धानियां फूड वैक्यूल्स तथा एक्टोप्लाज्म में छोटी छोटी तुर्क रूपी स्पिंडल शेप दंसिका ट्राइकोसिस्ट पाई जाती है। अब इंडोप्लाज्म में जो है अंदर वाला भाग में ये छोटे छोटे थैली में भोजन जैसी रचना पाया जाता है, जिसको हम फूड वैक्यूल्स बोलते हैं। यहाँ पे देखिए फूड वैक्यूल्स, ऐसे इसके पास तीन प्रकार के वैक्यूल्स है जिसको आगे चर्चा करेंगे। और एक्सोप्लाज्म, एक्टोप्लाज्म में बाहर वाला में ये छोटे छोटे तुर्क रूपी रचना पाए जाते हैं, स्पिंडल जैसी रचना पाई जाती है, जिसको हम ट्राइकोसिस्ट बोलते हैं। अब उसी चीज को यहाँ पर स्पष्ट क्या किया है कि इसके अंदर जो है बहुत सारी भोजन की थैली पाई जाएगी, जिसको हम बोलेंगे फूड वैक्यूल्स। <coughs> फूड वैक्यूल्स। तो आपसे कभी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछ ले कि फूड वैक्यूल्स कहाँ पाया जाता है, एक्टोप्लाज्म में या इंडोप्लाज्म में। देखिए इसको हम एक्टोप्लाज्म भी कह सकते हैं, एक्टोप्लाज्म, और इसको इंडोप्लाज्म भी कहेंगे। दोनों नाम से इसका हम चर्चा कर सकते हैं। फूड वैक्यूल्स पाए जाएंगे इंडोप्लाज्म में, और ट्राइकोसिस्ट कहाँ पाया जाएगा, तो ट्राइकोसिस्ट पाया जाएगा एक्टोप्लाज्म में। तो वो लाइन जो कह रहा है वो भी हमारा क्लियर हो गए होंगे कंसेप्ट। नेक्स्ट हमारा है, तो यहां तक आप फूड वैक्यूल्स और स्पिंडल जैसे रचना ट्राइकोसिस्ट को समझ गए होंगे। अब नेक्स्ट इसके गुण को हम देखते हैं, अगला लक्षण को देखते हैं। इसमें एक छोटा लघु केंद्रक तथा एक बड़ा गुरु केंद्रक होता है। अब ध्यान दीजिए, लाल जैसी रचना को दिखाया है, न्यूक्लियस को देखिएगा, दो प्रकार के न्यूक्लियस इसमें होंगे, एक छोटा एक बड़ा। छोटा बड़ा को माइक्रो और बड़ा वाला को माइक्रो। तो एक माइक्रो न्यूक्लियस होता है और एक मैक्रो न्यूक्लियस होता है। और इसमें दो संकुचनशील धानियां यानी कॉन्ट्रैक्टिल वैक्यूल्स होती है, जिसमें एक अग्र तथा दूसरा पश्च सिरा पर पाई जाती है। अब देखेंगे दो गो फूड वैक्यूल्स है, एक आगे और एक पीछे, अंतिम भाग में पाई जाएगी। तो फूड वैक्यूल्स कितने, कॉन्ट्रैक्टिल वैक्यूल्स दो प्रकार के हो गए, एक आगे और एक पीछे। कुल मिलाकर पूछे कि Paramecium में वैक्यूल्स कितने होते हैं, तो वैक्यूल्स तीन प्रकार के होते हैं। ध्यान देंगे, अगला वाला को बोलेंगे एंटीरियर कॉन्ट्रैक्टिल वैक्यूल्स, जो भोजन से भरा हुआ वैक्यूल्स है उसको बोलेंगे फूड वैक्यूल्स, और पीछे वाला को बोलेंगे पोस्टीरियर कॉन्ट्रैक्टिल वैक्यूल्स। अब देखिए हमारा ई भाग अगला है तो एंटीरियर, नीचे है तो पोस्टीरियर, आगे है तो वेंट्रल, पीछे है तो डोर्सल और बगल में है तो लेटरल। तो किसी भी जीवों के साइड यानी उसकी दिशा को जानने के लिए आप यहाँ पे याद कर लोगे कि कहाँ कहाँ कौन कौन से भाग बोलते हैं। तो किसी भी जीव के अप भाग में जाओगे, देखिए यहाँ अप भाग में जाइए, ऊपर वाला भाग को बोलेंगे हमेशा एंटीरियर, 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 और नीचे वाला भाग को बोलेंगे पोस्टीरियर। अब उसका हो जाएगा सामने वाला भाग, फेस भाग, सामने वाला भाग को बोलेंगे, इसको बोलेंगे वेंट्रल, और पीछे वाला भाग को बोलेंगे डोर्सल, और साइड वाला भाग को बोलेंगे, ये हो जाएगा पीछे वाला भाग और ये हो जाएगा आगे वाला भाग, और इसके बगल वाला साइड वाले भाग को हम बोलेंगे लेटरल, लेटरल। तो याद रखेंगे तीन दिशा, ए एंटीरियर अगला भाग, पोस्टीरियर मतलब नीचे वाला भाग, वेंट्रल मतलब अग्रसिरा, व्यक्ति की अग्रसिरा, आगे का फेस, सरफेस सतह, और डोर्सल मतलब पीछे की सतह, लेटरल मतलब बगल की सतह। याद रखेंगे ए एंटीरियर, पी पैर पोस्टीरियर, बगल का लेटरल, अगला फेस वेंट्रल और पिछला फेस डोर्सल। यह हमेशा हर जीवों पर लागू होगा, आप याद रखिएगा इसको। चलिए फिर आगे हम कॉन्सेप्ट में चलते हैं इसका। तो इसका हम देखें, इसके अंदर एक्टोप्लाज्म, इंडोप्लाज्म, वैक्यूल्स तीनों के बारे में पढ़ चुके हैं। इसके बाहर ट्राइकोसिस्ट, सिलिया और पेलिकल के बारे में समझ चुके हैं। एक और रचना है जो इनके चारों ओर विकिरण नलिकाएं, रेडिएटिंग कैनाल्स होती है। किनके चारों ओर? तो कॉन्ट्रेक्टिल वोक्यूल्स है, इसके चारों ओर देखिए एक विकिरण जैसी रचना बाहर निकली हुई है, इसी को हम बोलते हैं रेडिएटिंग कैनाल्स। तो रेडिएटिंग कैनाल्स और कॉन्ट्रेक्टिल वोक्यूल्स सब आपस में जुड़े होते हैं। नेक्स्ट टॉपिक को हम देखेंगे। अब इसकी स-, ये, ये जो हम पढ़े, ये जब बाहरी, यह जो पढ़े इसके लक्षण थे। अब इसकी बाहरी संरचना को देखते हैं। अब किसी भी जीव के संरचना दो प्रकार से होंगे, एक बाहरी संरचना, एक आंतरिक संरचना। बाहर से जो भी चीज दिखाई दे रही है वो बाहरी संरचना कहलाएगी, भीतर से जो भी चीज दिखाई देगी वह भीतरी यानी आंतरिक संरचना कहलाएगी। तो बाहरी संरचना में कौन-कौन सी चीज आएंगे वो हम अभी देख लेते हैं। देखिए सबसे बाहर इसका है पेलिकिल। तो पेलिकिल दोहरी परत वाली सबसे बाहरी परत है जो मजबूत और लचीली होती है। इसके कारण शरीर का आकार निश्चित होता है और इसमें तिरछे उभार एक दूसरे को काटने पर बनते हैं।
इसके कारण शरीर का निश्चित आकार होता है। प्रत्येक षटभुजीय को बी से एक सिलियम बाहर निकलता है और प्रत्येक उभार पर ट्राइकोसिस्ट खुलता है। अब समझिए, ये एक बड़ी रचना है पेलिकिल की, छोटी रचना है, इसी को खोलकर यहाँ पे हम बाहर किए हैं। तो केवल पेलिकिल की परत को जब बाहर करते हैं तो एक रचना देखिएगा ए है और एक बी है। यहाँ पे देखिए छह कोण वाले, एक दो तीन चार पाँच और छह, यानी षटभुजीय छह भुजा युक्त रचना है जिससे एक सिलियम बाहर निकलता है। यानी एक सिलियम को देख रहे हैं, सबके बीच से एक सिलिया बाहर निकला। तो पेलिकिल जो है वह छह भुजा वाली रचना है जिससे प्रत्येक के मध्य बिंदु से एक सिलिया बाहर निकलता है और प्रत्येक उभार पर ट्राइकोसिस्ट खुलता है। यहाँ पे देखिएगा जितने भी उभार है इसके, उसके प्रत्येक उभार पर नीचे से ट्राइकोसिस्ट जो है यहीं पे आकर खुलेंगे, प्रत्येक उभार पे, यानी जितना भी उभार है इसमें उभार कहाँ पे आएगा सो देखिएगा, इस षटकोणीय भुजा है तो एक उभार यह हो गया, एक उभार ए, एक उभार ए, एक उभार ए, एक उभार ए, तो जितना भी उभार है सब में देखिएगा कौन चीज जुड़ा हुआ है, ट्राइकोसिस्ट जुड़ा हुआ है। तो पेलिकिल से ट्राइकोसिस्ट जुड़ा हुआ है इसके षटकोणीय उभार पर, और इसके मध्य से एक सिलिया बाहर निकलता है। तो समझ गए होंगे किसके बारे में, पेलिकिल के बारे में। क्लियर? इसके तस्वीर को आप बना लीजिएगा अपने नोटबुक पे। अगला हम बाहरी रचना को देखते हैं। इस बाहरी रचना का नाम है साइटोपोइंग। अब साइटोपोइंग क्या है इसको समझिएगा कि साइटोपोइंग यह गुदा द्वार भी कहलाता है, जो शरीर के अधर तल यानी अगले भाग के मुख के नीचे एक छोटा सा छिद्र के रूप में खुलता है। यह देखिए, यह मुख है, यह जो है गड्ढा नुमा आकृति, यह मुख है, और इसके नीचे देखिएगा एक छोटा सा छिद्र है, इसी को बोलते हैं साइटोपोइंग, इसी को बोलते हैं साइटोपोइंग। यह छोटा सा छिद्र के रूप में खुलता है। तो यह बाहरी रचना हम लोग देख लिए, पेलिकिल को देख लिए और साइटोपोइंग को देख लिए, यानी बाहर से दिखाई देने वाली रचना है। अब अगला हम देखेंगे सिलिया के बारे में समझेंगे। तीसरा पार्ट सिलिया। तो सिलिया शरीर के चारों ओर, शरीर के चारों ओर सिलिया पाए जाते हैं जो गमन करने में मदद करती है। शरीर पर सिलिया के विन्यास को सिलिएशन कहते हैं। यह मुख्य दो भागों में बांटा जा सकता है। किसको? सिलिया को। हम देख रहे हैं इसके शरीर पर बाहर जो पतले पतले बाल जैसी रचना है उसी को हम सिलिया कहते हैं। और यह सिलिया के जो विन्यास है उसी को हम सिलिएशन कहते हैं और इसको मुख्य दो भागों में बांटेंगे, एक बॉडी सिलिया, एक ओरल सिलिया। देखिए इसका यह मुख वाला भाग है, इसको देख रहे हैं मुख वाला भाग है, तो इसके मुख में जितने भी सिलिया पाए जाएंगे ये सब कहलाएंगे ओरल सिलिया, और जो इसके शरीर के बाहर जो पाया जाएगा वह कहलाएगा बॉडी सिलिया। तो देखिएगा यह शरीर की बाहरी सतह पर स्थित होता है, जो पिछले भाग को छोड़कर सभी भागों में समान आकार के होता है। इसे सोमैटिक सिलिया भी कहते हैं, यानी बॉडी सिलिया को सोमैटिक सिलिया भी कहे जाते हैं, पूरे बॉडी पर पाया जाता है। दूसरा है ओरल सिलिया, तो यह मुख भाग में पाए जाने वाले सिलिया है जो कड़ा और लंबा होता है। केवल मुख भाग में पाए जाने वाले, केवल इसी भाग में पाए जाने वाले जो सिलिया है उसी को हम ओरल सिलिया बोलेंगे। तो सिलिया का दो भाग देख लिए, बॉडी सिलिया और ओरल सिलिया, समझ गए होइएगा। अब नेक्स्ट देखते हैं इसके संरचना को हम। तो बाहरी संरचना हम लोगों ने पढ़ा, बाहरी संरचना Paramecium का, Paramecium का बाहरी संरचना तीन भाग होते हैं। देखिए बाहरी संरचना में तीन भाग, पेलिकिल, पेलिकिल, उसके बाद हम लोग पढ़े साइटोपोइंग, साइटोपोइंग, और तीसरा भी हम लोगों ने पढ़ा सिलिया, जो सिलिया दो भागों में बटा होता है, एक बॉडी सिलिया है और एक ओरल सिलिया है। इसको आप ग्राफ को नोट कर लीजिएगा, जहां पढ़ रहे हैं देख रहे हैं उसी जगह जस्ट नीचे इसको नोट भी कर लीजिएगा। अब हम नेक्स्ट चलेंगे, आंतरिक संरचना को देखेंगे इसका। तो Paramecium में साइटोप्लाज्म दो परदों, परतों में बटा होता है। इसके अंदर के भाग में गए पेलिकिल के अंदर एक्टोप्लाज्म बाहरी परत और एंडोप्लाज्म भीतरी परत बनाता है। भीतरी परत में तीन संरचनाएं स्पष्ट होती है, एक में केंद्रक। तो जो इंडोप्लाज्म है इसमें तीन संरचनाएं स्पष्ट होती है, केंद्रक। तो Paramecium में दो केंद्रक होता है, एक बड़ा गुरु केंद्रक और एक छोटा लघु केंद्रक कहलाता है। तो गुर्दा के आकार वाले बड़े केंद्रक के गड्ढे में छोटा छोटा गोल केंद्रिकाएं होती है, जिसका कार्य उपापचय और प्रजनन को नियंत्रित करना होता है। अभी देख रहे हैं बड़का केंद्रक है गुर्दा के आकार के, यानी किडनी के आकार की है, और इसमें छोटे छोटे केंद्रिकाएं, काला काला दाना देख रहे हैं, केंद्रिकाएं होती है, जिसका काम उपापचयन है। इसके शरीर के अंदर सभी रासायनिक क्रियाओं को नियंत्रित करने में होता है और प्रजनन के लिए होता है। तो केंद्रक के बारे में देख लिए। दूसरा इंटरनल स्ट्रक्चर हम देखेंगे इसका।
दूसरा स्ट्रक्चर है कि संकुचनशील धानियां, कॉन्ट्रैक्टिल वैक्यूल्स। तो इसमें दो संकुचनशील धानियां होती है, जिसमें एक अग्र तथा दूसरी पश्च सिरे पर स्थित होते हैं। इसके चारों ओर विकिरण नलिका रेडिएटिंग कैनाल होती है। यह साइटोप्लाज्म में जल की मात्रा को नियंत्रित करती है। याद रखेंगे क्या करेगा, जल की मात्रा को नियंत्रित रखेगा तथा इसका संबंध उत्सर्जन एवं श्वसन से भी होता है। देखेंगे यह हो गया एंटीरियर वैक्यूल्स और यह हो गया पोस्टीरियर वैक्यूल्स। इसका काम क्या क्या है, तो पहला काम है कि यह जल को संतुलन करेगा। इसके शरीर के अंदर में जल संतुलन में काम करेगा, श्वसन में काम करेगा और उत्सर्जन का भी काम करेगा। तीन काम जो है वह कॉन्ट्रैक्टिल वैक्यूल्स करते हैं। और तीसरा हम देखेंगे एक और धानिया जिसको बोलते हैं भोजन धानिया, फूड वैक्यूल्स। तो एंडोप्लाज्म में भोजन के एक टुकड़ा युक्त अनेक भोजन धानियां होती है। इसका आकार भोजन के आकार पर निर्भर होता है। आप देख रहे हैं इसके ओरल ग्रुप से भिन्न भिन्न प्रकार के भोजन के टुकड़ा को अंदर की ओर लेगा और साइटोपो अंदर की ओर लेगा और इसको आंतरिक भाग में देकर भोज, भोजन को मटेरियल को मिलाकर अब यहाँ देखिएगा फूड वैक्यूल्स निर्माण कर, कर रहा है। एक थैला में बंद करके बाहर फेंक दिया, यह कहलाया फूड वैक्यूल्स। तो <coughs> तो इसके अंदर भोजन की सामग्री जो है एक झिल्लीदार रचना में पैक होगा, जिसको बोलेंगे फूड वैक्यूल्स। यह आंतरिक संरचना है। इस प्रकार से हमने अभी तक पढ़ा बाहरी संरचना और आंतरिक संरचना। चलिए आप एक डायग्राम बनाइएगा मेरे साथ, किस अंग को कहाँ कहाँ पे। तो हम पढ़ेंगे Paramecium की संरचना। इसके संरचना का हम डायग्राम बनाएंगे तो दो भाग में बांटेंगे इसको, दो भाग में बांटिएगा, तेजी तेजी से बनाइएगा मेरे साथ। एक भाग हो जाएगा आंतरिक भाग और एक हो जाएगा बाह्य रचना, बाह्य रचना और आंतरिक रचना। देखिएगा बड़ा मस्त तरीके से बन जाएगा और यह डायग्राम को एक बार देखिएगा आपको पूरा का पूरा समझ में आएगा। बाह्य रचना में, बाह्य रचना में सबसे पहले पेलिकिल आएंगे। अब पेलिकिल का काम क्या है, शरीर के आकार को नियंत्रित करना। दूसरा हो जाएगा साइटोपोइंग, साइटोपोइंग है जो बचे हुए भोजन को बाहर निकालने का काम करता है, मुख के नीचे अवस्थित होता है एक छिद्र के रूप में। और तीसरा हो जाएगा सिलिया, सिलिया। सिलिया को दो भाग में बांटेंगे, एक बॉडी सिलिया यानी सोमैटिक और दूसरा हो जाएगा ओरल यानी कायिक, hindi में लिखेंगे कायिक सिलिया और मुख सिलिया। तो इस प्रकार यह तीन भाग जो है Paramecium की बाहरी संरचना हो जाएगी। आंतरिक संरचना में जब चलेंगे तो देखेंगे इसमें केंद्रक, केंद्रक दो प्रकार के होते हैं, एक गुरु और एक लघु। गुरु के पास में होता है केंद्रिका, केंद्रिका होगा, और इसका काम क्या-क्या होगा तो काम भी यहीं पे नोट कर लेंगे। यह काम करेगा उपापचय, उपापचय और प्रजनन। उपापचय, यह काम करेगा उपापचय का और प्रजनन का। अब चलिए आंतरिक संरचना में हम देखेंगे, इसके पास में वैक्यूल्स होंगे यानी रस धानियां होंगे, रस धानियां होंगे। तो आंतरिक संरचना जो पाया जाएगा यह पाया जाएगा एंडोप्लाज्म में, एंडोप्लाज्म में पाई जाती है। अब रसधानियां इसके दो प्रकार के होंगे, एक संकुचनशील, संकुचनशील जो अगला भाग में भी होगा, आगे भी होगा और पीछे भी होगा, यानी कुल मिलाकर दो पाया जाएगा। इसका काम, इसका काम क्या-क्या है, काम को भी यहाँ पर नोट कर लीजिएगा। पहला काम है जल का संतुलन करना, जल संतुलन, श्वसन और उत्सर्जन, तीन काम करेगा। और एक वैक्यूल्स हो जाएंगे, यह हो जाएगा हमारा, ए, भोजन धानी यानी फूड वैक्यूल्स, भोजन धानी जिसमें भोज्य पदार्थ, भोज्य पदार्थ झिल्लीदार रचना में, झिल्लीदार रचना में बंद होगा, जिसको हम भोजन धानी बोलेंगे। तो इस प्रकार से आप Paramecium का बाहरी संरचना और आंतरिक संरचना बना लीजिएगा। हम आपके स्क्रीन से हट जाते हैं, जैसे जैसे बनाए है वैसे वैसे आप बना लीजिएगा। अब चलिए इसकी प्रचलन को देखेंगे तो आप देख रहे हैं प्रचलन यानी लोकोमोशन अंग्रेजी में बोलेंगे। हम लोग पहले पढ़े थे कि इसको प्रचलन करने के लिए Paramecium को एक जगह से दूसरे जगह जाने के लिए सिलिया मदद करता है। अब सिलिया काम कैसे कर रहा है वो अब समझेंगे हम लोग। देखिए एक एक चीज अंदर जाकर समझना है। आप लोगों ने नाइन्थ में पढ़ा होगा इसको तो केवल Paramecium के बारे में जान गए होंगे, इसका फोटो बना के छोड़ दिए होइएगा। इलेवेंथ में गए हैं तो Paramecium के वर्गीकरण को भी पढ़े हैं, इसके अंदर के कुछ भागों के बारे में जाने हैं। लेकिन जैसे ही हम ऑनर्स में पढ़ रहे हैं तो इसके अंदर के एक एक भाग को भी या इसके काम को भी, कैसे करता है काम उसको भी जानना हमको है। तो स्थान परिवर्तन को प्रचलन कहा जाता है। भोजन तथा सुरक्षा की तलाश में Paramecium प्रचलन की दो विधियां हैं। यह चलता क्यों है? तो चलता जाएगा और जो भी भोजन का कण पानी में होगा तो यह इसके अंदर मुख के अंदर प्रवेश करते जाएंगे, मुख इसको आगे की ओर साइटोसोम में भेज देगा और वहां से गलेट में, और गलेट जो है इसको फूड वैक्यूल्स बना बना के इसके इंडोप्लाज्म में भेज देंगे, जहां भोजन की पाचन की क्रिया होगी। तो इसको चलना पड़ेगा, भोजन के लिए इसको चलना पड़ेगा। चलता किसके द्वारा है? तो दो प्रकार से प्रचलन इसमें होते हैं, एक सिलिया प्रचलन होते हैं और दूसरा इसके बॉडी के संकुचन द्वारा प्रचलन होता है। तो मुख्य रूप से जो प्रचलन है इसके अंदर वह सिलिया के द्वारा ही होता है। इसको हम देखते हैं कि सिलिया प्रचलन का प्रमुख अंग है, यह पेंडुलम की तरह कार्य करती है। पेंडुलम देखे होंगे, घड़ी में लटका हुआ वो घंटा होता है, टन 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 टन, कभी इस साइड कभी इस साइड, एंड डोलता रहता है, इसी को हम पेंडुलम बोलते हैं। ठीक इसके प्रकार सिलिया जो है ऐसे जाएगा ऐसे जाएगा, यानी एक निश्चित कोण पर यह आगे पीछे आगे पीछे आगे पीछे करता रहेगा। इस, इसी को हम बोलते हैं पेंडुलम की तरह काम करता है। कौन? सिलिया। तो तैरते समय सिलिया पीछे की ओर झुकता है, देख रहे हैं यहाँ, तैरते समय सिलिया जो है यह पीछे की ओर झुक रहा है, तो फलस्वरूप जंतु का अगला सिरा आगे की ओर बढ़ जाता है। देखिए पानी में तैरे होंगे तब पानी में अगला हम समझे कि हाथ सिलिया है, तो आप ऐसे मारे होंगे, ऐसे पानी को मारते हैं। जब पानी को हम ऐसे मारते हैं तो हमारा अगला का सिरा क्या होता है, पानी में आगे की ओर बढ़ जाता है। ठीक इसी प्रकार इस सिलिया जो है पीछे की ओर झुकता है, जिसके फलस्वरूप जंतु आगे की ओर बढ़ जाता है। तो जब सिलिया पीछे की ओर झुका और जंतु आगे की ओर बढ़ा, तो इस स्ट्रोक को बोलते हैं इफेक्टिव स्ट्रोक। अब समझिए, इफेक्टिव स्ट्रोक के कारण आगे की ओर बढ़ता है। इसके तुरंत बाद होता है रिकवरी स्ट्रोक। तो रिकवरी स्ट्रोक क्या होता है? तो सिलिया जिस पोजीशन में है उस पोजीशन में आ जाता है। समझिए, इस पोजीशन झुका, फिर इस पोजीशन, फिर झुका, फिर इस पोजीशन, झुका, फिर इस पोजीशन। तो एक हो गया इफेक्टिव पोजीशन, एक हो गया रिकवरी पोजीशन, यानी पूर्व स्थिति में आ जाना। यहाँ देखिए, इस सिलिया पीछे की ओर झुक रहा है, सिलिया आगे की ओर बढ़ेगा, फिर बीच पोजीशन में आ जाएगा। तो ये, ये हो जाएगा effective stroke, recovery stroke, effective stroke, recovery stroke. तो आप दो चीज समझ गए होंगे, इफेक्टिव स्ट्रोक और रिकवरी स्ट्रोक। तो इस प्रकार एक इफेक्टिव एवं एक रिकवरी स्ट्रोक को मिलकर एक सिलियरी मूवमेंट कहा जाता है। अब सिलियरी मूवमेंट को भी समझ गए होंगे, रिकवरी स्ट्रोक को भी समझ गए होंगे और सिलिएटरी, सिलियटरी मूवमेंट को भी समझ गए होंगे। जैसे देखिए ये सिलिया, ये पेलिकिल है, इससे बाहर निकला हुआ ये सिलिया है। अब सिलिया क्या होगा, यह पीछे की ओर झुकेगा, देखिएगा यह पीछे की ओर झुकेगा इस पोजीशन पे। तो यह जो है सो झुक कर पीछे की ओर आया तो जंतु जो है आगे की ओर बढ़ा। तो जब पीछे की ओर आया तो इसको बोलेंगे इफेक्टिव स्ट्रोक, इफेक्टिव स्ट्रोक। अब पीछे की ओर फिर यह पूर्व स्थिति में आ जाएगा, तब यहां से यहां आकर यह फिर से आ गया पूर्व स्थिति में। देखिए फिर, फिर से आ गया ये पूर्व स्थिति में, ये आ गया पूर्व स्थिति में, तो इसको हम बोलेंगे रिकवरी स्ट्रोक, रिकवरी स्ट्रोक। तो एक हो गया इफेक्टिव स्ट्रोक, एक हो गया रिकवरी स्ट्रोक, ये दोनों को मिलाकर बोलेंगे सिलियरी मूवमेंट, सिलियरी मूवमेंट। समझ गए होंगे। इस प्रकार अब समझेंगे, यह है, यह सिलिया है, यह सिलिया है, समझिए यह सिलिया है, यह पीछे की ओर झुका, यह सिलिया बीच में पूर्व की स्थिति में है, पीछे की ओर झुका, इफेक्टिव स्ट्रोक, जंतु आगे बढ़ गया, फिर यह पूर्व स्थिति में आ गया, फिर पीछे की ओर झुका, फिर पूर्व स्थिति में आ गया, फिर पीछे की ओर झुका, फिर पूर्व स्थिति में, यानी पेंडुलम की तरह यह झुकता रहेगा, सिलिया आगे की ओर बढ़ता है, Paramecium आगे की ओर बढ़ता रहेगा। तो चलन की स्थिति को देख लिए, तीन प्रकार की स्थिति हो जाएगी, <coughs> एक रिकवरी स्ट्रोक, एक इफेक्टिव स्ट्रोक, और दोनों को मिलाकर बोलेंगे एक सिलियरी मूवमेंट, यानी एक सिलिया एक स्ट्रोक में आगे की ओर बढ़ गया। दो प्रकार के क्रॉस क्रॉन्स होंगे इसमें, सिनक्रॉन्स और मेटाक्रॉन्स। एक सिलिया देखिए, दो सिलिया पर आधारित, एक सिलिया यहाँ है, यह जो है पीछे की ओर झुका, तो यहाँ वाला सिलिया जो पहले पीछे की ओर झुका था यह पूर्व स्थिति में आ जाएगा। समझ रहे हैं बात को, यह जो पीछे की ओर झुका वह पूर्व स्थिति में आ जाएगा। तो पीछे की ओर झुका जो है तो उसको हम बोलेंगे सिनक्रॉस, और जो पंक्ति में एक के बाद दूसरा झुकता है उसको हम बोलते हैं मेटाक्रॉस।
तो इस प्रकार दो प्रकार से होता है यह सिलियरी मूवमेंट, दो प्रकार के होते हैं, सिंक्रोन्स और मेटाक्रॉन्स। फिर से समझेंगे, क्षैतिज पंक्ति में झुकता है सिलिया, जब एक समय में क्षैतिज पंक्ति में झुकता है, क्षैतिज पंक्ति में झुकता है तो इसको हम सिंक्रॉस कहते हैं। और एक के बाद फिर दूसरा लंबवत पूरा लंबा हो जाता है तो उसको हम मेटाक्रॉस कहते हैं। तो सिनक्रॉस समझ गए, मेटाक्रॉस समझ गए। और दूसरा है तो शरीर के ऐंठन तथा सिलिया के लंबवान के रूप में विन्यास के रहने के कारण जंतु जब तैरता है तो अक्ष के चारों ओर सर्पिल रूप में घूमते हुए आगे की ओर बढ़ता है। अब समझिए, यह सिलिया यह शरीर के ऐंठने दो प्रकार से, एक शरीर के ऐंठन, शरीर के ऐंठन आ गया और सिलिया के मूवमेंट हो गया, ये दोनों के आकार से जंतु क्या होगा, सर्पिल रूप में, सीधा नहीं भागेगा, कभी इधर कभी टेढ़ में टेढ़ में भागेगा, यानी सर्पिल रूप में आगे की ओर भागते चलेगा। तो एक सिलिया के द्वारा मूवमेंट को देखें और दूसरा है मेटाबोलिकली, यानी मेटाबोली। तो इस प्रकार के प्रचलन को शरीर संकुचन भी कहते हैं, यानी शरीर के अंदर संकुचन होना। यह विधि में जंतु शरीर का लचीलापन सहयोग करता है और मध्य भाग के विशेष रूप से मदद करता है। यह अस्थायी गति होती है। एक तो सिलिया के द्वारा देखें और दूसरा जो है शरीर को संकुचन करके आगे की ओर बढ़ेगा, तो यह कभी कभार होता है, लेकिन मुख्य रूप से कौन सी गति होती है, सिलिया की गति होती है। सिलिया के द्वारा यह जीव अपने शरीर को आगे की ओर बढ़ाता है। अब हम पढ़ेंगे पोषण के बारे में। देखिएगा, पोषण के बारे में पढ़ेंगे। किसमें पोषण, तो Paramecium में पोषण को देखेंगे, न्यूट्रिशन को देखेंगे। तो Paramecium के पोषण में निम्न अवस्थाएं होती है। तो सबसे पहले समझिए कि Paramecium जो है यह पोषण क्या करता है, भोजन किसको करता है। तो इसको भोजन के रूप में छोटे-छोटे बैक्टीरिया जीवाणु को खाएगा, शैवाल को खाएगा, डायटम्स को खाएगा, ईस्ट को खाएगा या अन्य सूक्ष्म, सूक्ष्म प्रोटोजोआन्स के समुदाय को खा जाएगा ये। तो किस किस चीज का भोजन कर सकता है, तो बैक्टीरिया, शैवाल, डायटम्स, ईस्ट या अन्य छोटे प्रोटोजोआन्स को यह खाएगा। पहला पाचन को समझेंगे इसमें कि अंतःग्रहण, सबसे पहले क्या करता है, भोजन, भोजन को यह अंतःग्रहण करता है। देखिएगा, इंजेशन जिसको बोलेंगे, तो जंतु में प्राणी संपोषी होलोजोइक प्रकार का अंतःकरण होता है, अर्थात संपूर्ण भोजन का भक्षण करता है। यह ओरल ग्रूव, वेस्टिब्यूल्स, गैलेट होते हुए एंडोप्लाज्म में भोजन धानी का निर्माण करता है। यानी भोजन को क्या किया? अंतर्ग्रहण किया। अंतर्ग्रहण किया यानी अंतर्ग्रहण कहते कैसे है, किसको है? हम लोग जो भोजन करते हैं संपूर्ण भोजन को अंदर भक्षण कर लेते हैं। जो भी जैसे दाल भात रोटी सब्जी जो भी मिला सबको सान सान के एक के बार निकाल के मुंह में डाल दिए और मुंह में चबा के उसको क्या कर दिए, अंदर में भक्षण कर लिए। इसी विधि को बोलते हैं होलोजोइक या प्राणी संपोषी। क्योंकि ये भी प्रोटोजोआ जो है यह हमारे जैसे ही प्रथम जंतु है, तो ये भी भोजन को होलोजोइक विधि से ही करते हैं। तो अब यह भोजन को अंतर्ग्रहण किससे करता है? तो ओरल ग्रूव, वेस्टिब्यूल्स और गैलेट होते हुए साइटोप्लाज्म में छोड़ देगा, एंडोप्लाज्म में छोड़ देगा, जिसको हम बोलेंगे भोजनदानी, भोजनधानी, फूड वैक्यूल्स। फोटो के माध्यम से समझिएगा। इसके आगे वाला भाग को देखिए, यह सिलिया के माध्यम में जल, जल में तैरते हुए चला गया और इसके बगल में भाग जो खुला हुआ है मुख के रूप में, इसको बोलेंगे ओरल ग्रूव्स। तो भो-, जो भी भोज्य पदार्थ है, बैक्टीरिया है, यीस्ट वगैरह जो भी है, वो इसके ओरल ग्रुप्स में प्रवेश कर गए। ओरल ग्रुप से पर-, प्रवेश कर गए वेस्टिब्यूल कैविटी में। देखिए वेस्टिब्यूल में, तो ओरल ग्रुप्स आगे को भेज दिया वेस्टिब्यूल्स में, और वेस्टिब्यूल्स के अंदर यहाँ पे देखे इस सभी भोजन के कण को एक साथ जमा करके अब बाहर भेज रहा है, इसी को बोलेंगे हम फूड वैक्यूल्स। तो देख लिए इसके भोजन को अंतर्ग्रहण कैसे होता है। तो भोजन का अंतर्ग्रहण जो होता है वह तीन भाग, ओरल ग्रूव, वेस्टिब्यूल्स और गैलेट। वेस्टिब्यूल्स और गैलेट, इस तीनों भाग के नाम को समझेंगे फिर से। ए वाला भाग जो है जहां से भोजन इंटर करता है ओरल ग्रुप्स हो गया। ए वाला भाग जो भोजन को आगे की ओर ले जाता है इसको बोलेंगे हम बक्कल कैविटी या वेस्टिब्यूल। और तीसरा वाला भाग जो है इसको बोलेंगे हम गैलेट, जहां भोजन का निर्माण करता है गैलेट। अब तीन oral grooves, buccal cavity, gullet या वेस्टिब्यूल्स, इसको हम वेस्टिब्यूल्स भी बोल सकते हैं, वेस्टिब्यूल्स। ये तीनों मिलकर भोजन को अंतर्ग्रहण करता है। और गैलेट्स जो है भोजन को भोजनधानी के रूप में पैक करके भेज दिया कहाँ पे, तो एंडोप्लाज्म में। इस सारा भाग जो है एंडोप्लाज्म है। यह पहला भाग देख लिए भोजन का अंतर्ग्रहण। तो पोषण में पहली विधि समझे भोजन का <clears throat> अंतर्ग्रहण। अब दूसरी विधि समझेंगे पाचन कैसे करता है पोषण में। या तो भोजन धानी साइटोप्लाज्म की धारा गति के कारण शरीर में एक निश्चित पथ पर घूमता है, जिसे साइक्लोसिस कहते हैं। समझिएगा, जो फूड का कण है, भोजन का कण है, वह साइटोप्लाज्म में एक निश्चित धारा में बहेगा, निश्चित धारा में घूमेगा, जिसको हम बोलते हैं एक निश्चित पथ। इसी पथ को बोलते हैं साइक्लोसिस।
पहले यह पिछले सिरे की ओर आता है, इसके बाद पृष्ठ सतह से होते हुए अगले सिरे की ओर जाता है और अंत में यह गुदा द्वार पर पहुंचने हेतु नीचे की ओर जाता है। अब देखिए इसको छोटा कर रहे हैं लेटर को, एक साथ फोटो भी आ जाएंगे, आपका लेटर भी आ जाएगा। आपके नोट्स में भी ऐसे है, इधर पढ़िएगा और इधर समझिएगा। देखिए इधर पढ़िएगा और इस फोटो को इधर समझिएगा, एक साथ दिए हुए हम इसलिए। सबसे पहले क्या किया, देखिए भोजन धानी जो है इसका पथ देखिएगा, तीर लगा हुआ है, पीछे की ओर गया, ऊपर की ओर सतह की तरफ बढ़ा, पृष्ठ सतह मतलब पृष्ठ मतलब अगला सतह, पीछे की सतह की ओर बढ़ा और यहाँ से फिर सीरा की ओर आया और सीरा से अंतिम होते हुए भोजन को पचते हुए पचते हुए एक निश्चित सिरा से आगे निकला, जिसको बोलते हैं साइटोपोइंग। इसको बोलते हैं साइटोपोइंग यानी गुदा द्वार भी बोलेंगे। तो इसके द्वारा वह भोजन पचते हुए शरीर से बाहर निकल जाएगा। तो अब हम देख लिए भोजन के आने से जाने का रास्ता देख लिए। भोजन आया ओरल ग्रुप्स के माध्यम से, उसके बाद यह जो नली था वेस्टिब्यूल्स था, ये गलेट के अंदर भोजन के कण को आपस में थैला बनाकर बाहर की ओर इंडोप्लाज्म में भेज दिया, ये फूड वैक्यूल्स हो गया। फूड वैक्यूल्स एक निश्चित पथ पे चलते हैं, जिस पथ को हम साइक्लोसिस बोलते हैं, और साइक्लोसिस के दौरान ही भोजन का पाचन हो जाता है। तो और भोजन का पाचन हुआ, अपचित भोजन फिर आगे की ओर आते हुए साइटोपोइंग के द्वारा बाहर निकल जाएगा। यह पाचन का पथ हो गया इसका। अब पाचन की विधि को हम देखेंगे, डाइजेशन होता कैसे इसको देखेंगे। चौथा पॉइंट पढ़ेंगे इसमें कि अंतराकोशीय पाचन, इसका पाचन कोशिका के अंदर होता है। दो प्रकार का पाचन, एक कोशिका के बाहर, जैसे हम हम लोगों के पास में पाचन के लिए एक विशेष प्रकार का अंग तंत्र बना हुआ स्टोमक है, उसमें भोजन का पाचन होता है। लेकिन Paramecium में भोजन का पाचन इसके कोशिका में होता है, इसलिए बोलते हैं कोशिकीय पाचन। और हम लोगों को कोशिका के शरीर में न होकर कोशिका से बाहर एक विशेष अंग में होता है, उसको हम बोलेंगे अंतःकोशीय पाचन, और इसको बोलते हैं अंतराकोशीय पाचन। अंग्रेजी में एक्स्ट्रा सेलुलर पाचन बोलेंगे अंतःकोशिकीय का, अंतरा बोलेंगे इंट्रा सेलुलर डाइजेशन का। कोशिका के अंदर पाचन हो रहा है तो अंतरा, अब बाहर हो रहा है तो अंत हो रहा है। क्लियर? तो यह कोशिका के अंदर पाचन हो रहा है। अब भोजन धानी जो फूड वैक्यूल्स है में पाचक एंजाइम द्वारा पाचन की क्रिया होती है। जीव द्रव में इन एंजाइमों का स्रवण कर भोजन धानी में पहुंचाता है।
पहले इसका माध्यम अम्लीय होता है तथा बाद में क्षारीय हो जाता है। प्रोटीन एमिनो अम्ल में कार्बोहाइड्रेट घुलनशील होकर शक्कर यानी शुगर तथा ग्लाइकोजेन में बदल जाता है। इस प्रकार Paramecium की पाचन संपूर्ण क्रिया एक कोशा यानी एक कोशिका के अंदर ही होती है, जिसे अंतरकोशीय पाचन कहते हैं। अब समझिए पोषण की विधि को हम पढ़ रहे हैं, इसको जब पढ़ लिए अब इसको फोटो में समझेंगे कि भोजन हमारा ओरल ग्रुप से आया, बक्कल कैविटी होते हुए गलेट में भोजन स्टोर हुआ और एंडोप्लाज्म में एक विशेष रास्ते पर छोड़ दिया। इस रास्ते को हम साइटोसिस बोलते हैं और इसी रास्ते में भोजन का पाचन हो जाता है। आप देख रहे होइएगा, जैसे ही भोजन अपने साइटोसिस साइक्लोसिस यानी भोजन के पथ से गुजरा तो इस पथ में एंजाइम आकर मिल जाएगा। एंजाइम इसमें आकर मिला तो इस भोजन को पाचन करने में मदद किया। एंजाइम मिलेगा तो सबसे पहले ऊपर में इसका अम्लीय पाचन हो जाएगा और नीचे आते आते फिर एंजाइम मिल जाएगा तो क्षारीय पाचन हो जाएगा। और अम्लीय और क्षारीय पाचन के तहत हम देख सकते हैं, समझ सकते हैं कि इसके भोजन में जो प्रोटीन का मात्रा है, जो प्रोटीन था वह एमिनो एसिड में पच गया और कोशिका उसको ग्रहण कर ली। जो कार्बोहाइड्रेट था वह शुगर के रूप में पच गया और ग्लाइकोजेन के रूप में दो भाग में टूट गया, जिसको कोशिका अपने अंदर प्रवेश करा ली। और उसके बचे हुए भाग को जब सब कुछ निकल गया भोजन से बाहर, तो इसको फिर वही थैली के लिए अस्थिर से साइटोपोइंग के द्वारा बाहर निकाल देगा। समझ गए? तो भोजन का डाइजेशन कैसे हो गया? तो भोजन धानी जो है उसमें एंजाइम गया, एंजाइम जो है इसी, इसी अंतःपाचन कर रहा है, यानी एंजाइम जो है विशेष रास्ते से जाते हुए पहले अम्लीय पाचन करता है, फिर क्षारीय पाचन करता है, प्रोटीन को एमिनो एसिड में तोड़ देता है, कार्बोहाइड्रेट को शुगर और ग्लाइकोजेन दो भाग में तोड़कर अपने अंदर रख लेगा और बचे हुए भाग को देखिए शरीर से बाहर निकाल दिया। समझ गए होंगे आप। अब आगे हम चलते हैं, इसमें अंतरकोशीय पाचन को समझ गए, अवशोषण को समझिए। अब यह जो भोजन पचा उसका अवशोषण क्या करता है, तो पाचन के साथ साथ ही पचे भोजन का जीव द्रव द्वारा अवशोषण होता है। यानी कोशिके के अंदर पच रहा है, कोशिके में जीव द्रव है, प्रोटोप्लाज्म है, तो जैसे ही प्रोटीन अलग हुआ प्रोटोप्लाज्म अपने में अवशोषित कर लिया, शुगर अलग हुआ प्रोटोप्लाज्म अवशोषित कर लिया, ग्लाइकोजन अलग हो गया प्रोटोप्लाज्म अवशोषित कर लिया। अब भोजन बचा हुआ बेस्ट भोजन धानी को शरीर से बाहर निकाल दिया। स्वांगीकरण एसिमिनेशन यानी पचे हुए भोजन का जीव द्रव के विभिन्न घटकों की पूर्ति के लिए निर्माण होता है, इसी को हम स्वांगीकरण कहते हैं, एसिमिनेशन कहते हैं। जैसे पचा हुआ भोजन क्या था, तो प्रोटीन से पचा, प्रोटीन को पचा दिया एमिनो एसिड में, एमिनो एसिड में, और यह एमिनो एसिड को यह अपने भिन्न भिन्न घटकों में यानी भिन्न भिन्न भागों में इसके लायक जो प्रोटीन है उसका निर्माण कर लिया, यानी उसका उपयोग कर लिया। तो एमिनो एसिड को फिर उपयोग कर लिया प्रोटीन के रूप में। इसी क्रिया को हम स्वांगीकरण कहते हैं। और सबसे अंतिम में है बहिष्करण, एक्सक्रिएशन, यानी अपच भोजन का मल रूप में साइटोपोइंग द्वारा बाहर निकाल दिया जाता है। यह पोषण की क्रिया हो गई। तो इस प्रकार से एक Paramecium के पूरे शरीर की संरचनाओं को हमने पढ़ लिया। अब नेक्स्ट क्लास में हम पढ़ेंगे लीशमेनिया डोनोवाई के बारे में। एक, एक विशेष, एक दूसरा प्रोटोजोआ है जो लीशमेनिया डोनोवाई है, इसको हम पढ़ेंगे अब नेक्स्ट क्लास में। यानी हमारा जो प्रोटिस, प्रोटोजोआ का वीडियो बनेगा वह प्रोटोजोआ का भाग तीन होंगे। तो आप भाग तीन में पढ़ेंगे लीशमेनिया डोनोवानी का, एक दो वीडियो और बनेगा। इसके बाद हमारा पूरा का पूरा प्रोटोजोआ समाप्त हो जाएगा। जैसे ही प्रोटोजोआ समाप्त होगा तो हम अगला जंतु में बढ़ेंगे। इस प्रकार आपको पता है कितना पढ़ना है, पिछले चैप्टर में हमने दिया था। तो आप हमारे सभी वीडियो को देखिए, अपने कॉपी पे नोट कीजिए। आपको पता है कि आपका मिड सेमेस्टर का एग्जाम सितंबर में हो जाएंगे और फाइनल सेमेस्टर का एग्जाम आपका दिसंबर में हो जाएंगे। अपने पठन पाठन को नियमित रखें, आप लगातार लिखने का अभ्यास करें, पाठ्यक्रम को समझने का अभ्यास करें, एक एक बिंदुओं को समझे और समझकर लिखने का, अपने मन से लिखने का प्रयास करें। फिर आप कभी एक क्वेश्चन को लीजिए और तय समय देखिए कि 30 मिनट में आप साठ से छः सौ से 800 शब्दों में उसका उत्तर दे पाते हो या नहीं। देखकर नहीं लिखना है, एक दो बार पढ़ लो, क्लास नोट बना लो, पॉइंट बना लो, पॉइंट बनाकर कुछ अपने मन से ट्रिक बना लो और ट्रिक बनाने के बाद आप लिखना आरंभ करो और आप देखो कि आप 600 से 800 शब्द 30 से 35 मिनट में लिख पाते हो कि नहीं। अगर लिख पाते हो तो वेल डन, आपके लिए शुभकामनाएं हैं। नहीं लिख पाते हो तो अभ्यास करना आरंभ कर दीजिए, क्योंकि आने वाला दिन अब पहले जैसा नहीं है, थोड़ा बेहतर है, बदलाव है। तो चलिए हम फिर मिलते हैं आपसे प्रोटोजोआ के भाग थ्री में। तब तक आप पढ़ते रहे, जो भी पीछे का वीडियो है उसका अभ्यास करते रहे, हमारे नोट्स को लेकर या जो बाजार में बुक मिल रहा है उस बुक को भी पढ़िए। सब चीज़ आपको सेम सेम मिलेंगे, कहीं भी अंतर नहीं मिलेंगे। तो आप पढ़ते रहे, खुश रहे, स्वस्थ रहे, मस्त रहे। हम मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में आपसे।